यहाँ पे हम एसिड बेस डिसऑर्डर स्टार्ट करेंगे। देखें डिसऑर्डर को मैं इस तरह लिखता हूँ डी ओ, ठीक है ना। तो सबसे पहले याद रखें कि जो एसिड बेस बैलेंस है, ठीक है, ये भी मतलब एसिड बेस बैलेंस, ठीक है। एसिड बेस बैलेंस का क्या मतलब है? इसका मतलब है it represents the equilibrium, ठीक है ना, it represents the equilibrium between hydrogen ion concentration, ठीक है, between partial pressure of carbon dioxide and between bicarbonate ion, ठीक है। ठीक है ना। तो यहाँ पे जो concentration of H plus ion को हम आ, क्या कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, पीएच से रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसको हम पीएच कहते हैं बेसिकली, ठीक है ना। देखें पीएच की एक नॉर्मल रेंज है, ये रेंज जो है वो सेवन पॉइंट थ्री फाइव से लेके सेवन पॉइंट फोर फाइव तक, बुक कुछ बुक्स में फिर सेवन पॉइंट थ्री थ्री से लेके सेवन पॉइंट फोर फोर तक, ये फिर बहरहाल हम देखेंगे इसको, ठीक है। तो वेरी करती है। अगर ये पीएच इस रेंज से बाहर जाएगी तो बैलेंस ख़राब हो जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर ये 7.45 से ऊपर जा रही है तो हम उसको एल्केलोसिस बोलेंगे, अगर ये नीचे जा रही है 7.35 से तो हम इसको एसिडोसिस बोलेंगे, ठीक है, ठीक है ना। अब देखें कि जो एसिड बेस डिसऑर्डर है, ठीक है ना, एसिड बेस जो डिस्टर्बेंस, इसको इसीलिए मैंने इधर डी ओ नहीं लिखा, या डिसऑर्डर होता तो मैं एसिड बेस डिसऑर्डर लिखता, ठीक है। तो ये एसिड बेस डिस्टर्बेंस एक ही बात है, लेकिन स्टेटमेंट कुछ इस तरह की सी है और ये आसानी भी हो रही है एसिड बेस डिसऑर्डर लिखने में, इसलिए मैं इसको ए बी डी लिख रहा हूँ। तो एसिड बेस डिसऑर्डर की जो एक्यूरेट मेजरमेंट करने के लिए हम किस पे रिलाई करते हैं, हम रिलाई करते हैं आर्टीरियल ब्लड गैसेस की मेजरमेंट पे, और हम रिलाई करते हैं किस पे, lactate levels of the blood की मेजरमेंट पे, ठीक है ना। फिर हमारे पास आती हैं नॉर्मल वैल्यूज़ क्या है। देखिए नॉर्मल वैल्यूज़ अगर तो हम पीएच की बात करें, पीएच की नॉर्मल वैल्यू मैंने आपको पहले ही बता दी, ठीक है। इसी तरह अगर partial pressure of carbon dioxide की बात करें तो इसकी नॉर्मल वैल्यू क्या है, इसकी नॉर्मल वैल्यू है थर्टी थ्री थर्टी फाइव से लेके 45, कुछ बुक्स में डिफरेंट है। देखिए फॉर एग्जांपल फर्स्ट एड में 33 से लेके 44 है इसकी भी, ठीक है ना, ये आपने याद रखना है। तो इस रेंज में ये नॉर्मल है। अगर इस तरफ आ जाएगा तो ये एसिडिक हो जाएगा 7.33 से नीचे, सॉरी 335 मिलीमीटर ऑफ मर्करी से नीचे, और इस तरफ जाएगा तो ये एसिडिक हो जाएगा, सॉरी इस तरफ आएगा तो एसिडिक, और इस तरफ आएगा तो एक अल्कलाइन पिक्चर, एल्कलोसिस वाली पिक्चर होगी, ठीक है। इसी तरह partial pressure of sorry bicarbonate की बात करें, बाइकार्बोनेट देखें, बाइकार्बोनेट हमने बाई टू अठाई हमने ये याद किया था ना, ठीक है ना। इसका भी अगर ऊपर जाएगा तो यहाँ फिर अल्कलोसिस हो जाएगा क्योंकि एक बेस है, कार्बन डाइऑक्साइड तो एक एसिड है ना, जितनी ज़्यादा होगी एसिड उतना ही पीएच कम होता जाएगा और एसिड बनता जाएगा। ये बेस है तो ये बेस जितना ज़्यादा होगा तो अल्कलोटिक हो जाएगी सिस्टम सिचुएशन, और अगर ये कम होता जाएगा तो एसिडिक होती जाएगी। लेकिन यहाँ पे इसकी वैल्यूज़ बाई टू अठाई नहीं है, यहाँ पे इसकी वैल्यूज़ बाई टू छब्बीस हैं, ठीक है ना, ये भी आपने देखना है। फिर पीएच का तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है ना। तो देखें जो एसिड बेस डिसऑर्डर्स हैं ये कौन कौन से, यानी कि प्राइमरी में प्राइमरीली इनको दो उनमें डिवाइड किया जाता है, एसिडोसिस यानी कि एसिडोसिस और अल्कलोसिस ही तो एसिड बेस और डिसऑर्डर्स हैं। तो इस इन एसिड बेस डिसऑर्डर्स को हम डिवाइड करते हैं शुरू में प्राइमरी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर में और फिर प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर में, ठीक है। अगर हम अभी पहले बात करें प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर की, प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर की, तो देखें ये मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हम उसको कहेंगे that initially किसको अफेक्ट करे, इनिशियली अफेक्ट करे प्लाज्मा बाइकार्बोनेट को, ठीक है ना। ये वो डिसऑर्डर प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर उस डिसऑर्डर को कहते हैं जो इनिशियली अफेक्ट करता है किसको, प्लाज्मा बाइकार्बोनेट को, ठीक है ना। इफेक्ट कैसे करेगा बाइकार्बोनेट, या तो ये इंक्रीज़ करेगा बाइकार्बोनेट को, ठीक है, जब इंक्रीज़ करेगा या फिर ये क्या करेगा, डिक्रीज़ करेगा बाइकार्बोनेट को। क्या ये मेटाबॉलिक प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, ठीक है, या तो बाइकार्बोनेट इंक्रीज़ होगा इसमें या तो बाइकार्बोनेट डिक्रीज़ होगा। जब इंक्रीज़ होगा तो एक मेटाबॉलिक अल्केलोसिस कहेंगे इसको, मेटाबॉलिक अल्केलोसिस, इंक्रीज़ हो रहा है ना बेस, जब डिक्रीज़ होगा तो मेटाबॉलिक एसिडोसिस कहेंगे। तो इसको हम प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर कहते हैं, ठीक है ना। प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर में फिर फिर क्या होता है कि ये प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर जब बन जाता है, डेवलप हो जाता है, तो फिर एक रेस्पिरेटरी रिस्पॉन्स को ये स्टिमुलेट करता है, ठीक है। स्टिमुलेट करता है किसको, एक रेस्पिरेटरी रिस्पॉन्स को। रेस्पिरेटरी रिस्पॉन्स क्या हो सकता है, या तो ये वेंटिलेशन को कम कर सकता है, किस केस में, जब देर इज़ इंक्रीज बाइकार्बोनेट, या तो ये वेंटिलेशन को ज़्यादा कर सकता है। देखो वेंटिलेशन को कम करने का मकसद क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड की रिटेंशन ज़्यादा होगी, कार्बन डाइऑक्साइड एक एसिड है, ठीक है, एसिड की रिटेंशन ज़्यादा होगी वो बॉडी में, जब सांस कम लेगा बंदा शेलो वगैरह ब्रीदिंग करके, जब सांस ज़्यादा लेगा करके तो हम ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड हम बॉडी से वॉश करेंगे लंग्स से, ठीक है, हम लंग्स से वॉश करेंगे। डेफिनेटली हम वॉश क्यों करेंगे, वॉश इसलिए, एसिड को वॉश क्यों करेंगे, क्योंकि बाइकार्बोनेट लो होकर एसिडिटी कराई है, इसलिए हम एसिड को वॉश करेंगे। जो वेंटिलेशन कम करके कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी में रिटेन क्यों करेंगे, यानी एसिड को बॉडी में रिटेन क्यों करेंगे, क्योंकि बेस ज़्यादा हो गई हो जाए तो, ठीक है ना, एल्केलोसिस ज़्यादा हो जाए तो हम ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड को रिटेन करेंगे। तो हम देखेंगे कि ऐसी सिचुएशंस में कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर भी बढ़ रहा होता है, सिक्सटी तक पहुंच रहा होता है, उससे भी ज़्यादा हो सकता है या फिफ्टी से ऊपर हो सकता है। बहरहाल नॉर्मल से ज़्यादा ही होगा कार्बन डाइऑक्साइड जब कम वेंटिलेशन कम होगी और कार्बन डाइऑक्साइड रिटेन होगी तो, ठीक है। अगेन इसको हम रिपीट करते हैं। देखें प्राइमरी जो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, ठीक है ना, ये इनिशियली इफ़ेक्ट किसको करता है? प्लाज्मा बाइकार्बोनेट को। और इफ़ेक्ट क्या होगा? या तो ज़्यादा होगी बाइकार्बोनेट या तो कम होगी। जब बाइकार्बोनेट ज़्यादा होगी तो मेटाबॉलिक अल्कलोसिस कहलाएगी, जब बाइकार्बोनेट कम होगी तो मेटाबॉलिक एसिडोसिस कहलाएगी। अब जो प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है ना, प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर ये क्या करता है? स्टिमुलेट करता है किसको? रेस्पिरेटरी रिस्पॉन्स को। रेस्पिरेटरी रिस्पॉन्स कैसा होगा? ये depending on these situations decrease ventilation होगी या हाइपोवेंटिलेशन या फिर इंक्रीज वेंटिलेशन हाइपर वेंटिलेशन होगी, ठीक है। डिक्रीज वेंटिलेशन होगी तो कार्बन डाइऑक्साइड रिटेन होगी बॉडी में, ठीक है, और इंक्रीज वेंटिलेशन होगी तो कार्बन डाइऑक्साइड को हम रिड करेंगे, we will get rid of carbon dioxide, यानी कि बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड यानी एसिड कम हो जाएगा, ठीक है ना। ऐसा क्यों? देखें ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम पीएच को बैक करना चाहते हैं दोबारा नॉर्मलाइज की तरफ, ठीक है, दोबारा नॉर्मल करना चाहते हैं कि इसको पीएच को। फॉर एग्जांपल देखो बाइकार्बोनेट जिसम में बढ़ रहा है मेटाबॉलिक डिसऑर्डर में तो बेस बढ़ रहा है ना, इस बेस बढ़ रहा है तो ये बेस को बेसिसिटी कराता है, बॉडी की बॉडी की बेसिसिटी बढ़ाता है। जब बेसिसिटी बढ़ाता है तो रेस्पिरेटरी रिस्पॉन्स क्लिक हो जाता है। जब रेस्पिरेटरी रिस्पॉन्स उस केस में वेंटिलेशन कम करेगा, वेंटिलेशन कम करके एसिड को बढ़ा देगा बॉडी में। जब एसिड बढ़ जाएगी तो ये बेसिसिटी कम होती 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 फिर देखो पीएच इसकी नॉर्मल नॉर्मल की तरफ आने की कोशिश की हो, होगी, ठीक है। ठीक है ना। तो याद रखें कि इस केस में इसीलिए हम मेटाबॉलिक कहते हैं कि इसमें एक केस में देखो प्राइमरी जो एबनॉर्मेलिटी है ना, that is change in bicarbonate, ठीक है। प्राइमरी एबनॉर्मेलिटी यहाँ पे वेंटिलेशन नहीं है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है ना वो, वो एक एसिड होती है, उसको एक एसिड कहते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड जब बॉडी में जाती है ना तो पानी, आपको पता है साठ परसेंट तो बॉडी में पानी होता है, वो पानी से मिल के कार्बोनिक एनहाइड्रेज की मौजूदगी में ये एसिड बनाती है, ठीक है, इसीलिए इसको हम एक एसिड कहते हैं, ठीक है। ठीक है। अब प्राइमरी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर क्या है? हमने प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर पढ़ा, हमने शुरू में क्या कहा था? हमने कहा था ना कि जो एसिड बेस्ड डिसऑर्डर्स हैं ये प्राइमरीली दो में डिवाइड करते हैं, primary respiratory disorder, primary metabolic disorder. तो प्राइमरी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर को हमने देख लिया, अब प्राइमरी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर देखते हैं। देखिए प्राइमरी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर क्या होता है, ये इनिशियली इफेक्ट करता है partial pressure of carbon dioxide को, ठीक है। ये इसका बाइकार्बोनेट के साथ इनिशियली कोई ताल्लुक नहीं होता, इनडायरेक्टली होता है, ठीक है। Bicarbonate partial pressure of carbonate बढ़ जाती है तो Sorry partial pressure of carbonate पे इफ़ेक्ट होता है तो वो इफ़ेक्ट कैसे इफ़ेक्ट फिर दो तरह के, या तो ये हाइपोवेंटिलेशन होती है या फिर हाइपर वेंटिलेशन होती है। जब हाइपो होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड की रिटेंशन होती है बॉडी में, और जब रिटेंशन होती है तो ये एक एसिड है ना, तो इसको हम फिर रेस्पिरेटरी एसिडोसिस कहते हैं। अच्छा हाइपर वेंटिलेशन होगी, इंक्रीज कार्बन डाइऑक्साइड की एक्सक्रीशन होगी, ठीक है, थ्रू माउथ, ठीक है, तो फिर इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस, यानी एसिड एक्सक्रीट हो रहा है बॉडी से तो अंदर अल्कलोसिस होगी, ठीक है। तो देखें अगर तो इन दोनों को हम प्राइमरी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर कहेंगे ना, डेफिनेटली, ठीक है, प्राइमरी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स। अब ये रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स क्या करते हैं, मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स को स्टिमुलेट करते हैं। जैसा कि हमने यहाँ पे देखा था कि जो जो यहाँ पे देखा था, देखें कि जो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है वो रेस्पिरेटरी रिस्पॉन्स को स्टिमुलेट करता था ना, तो ये उल्टा है उसका, ठीक है, ये उसका उल्टा है। ये क्या करता है, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है प्राइमरी, लेकिन मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स को स्टिमुलेट करता है। कि ये मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स कैसा कैसा होता है, ठीक है, या तो कैसा रिस्पॉन्स दो किस्म का, या तो फिर ये रिटेन करता है बाइकार्बोनेट बॉडी, ठीक है, इन किडनीज वगैरह में, या फिर लूज़ करती है बाइकार्बोनेट, यानी कि बेस बेस को, बेस है ना, बाइकार्बोनेट एक बेस है, ठीक है, तो बेस को या रिटेन करती है या लूज़ करती है। जब रिटेन करेगी तो देखें ऐसा क्यों, ठीक है, ऐसा क्यों, क्योंकि पीएच को हम दोबारा कैसे नॉर्मलाइज करने की कोशिश करते हैं इसके थ्रू, ठीक है ना। और इसमें देखो प्राइमरी जो एबनॉर्मेलिटी है वो कौन सी है, वो है change in concentration of carbon dioxide, ठीक है। बाइकार्बोनेट की एबनॉर्मल जो चेंज है वो प्राइमरी इसमें नहीं है, ठीक है ना, अनलाइक मेटाबॉलिक, ठीक है, लाइक मेटाबॉलिक, मेटाबॉलिक में ही तो बाइकार्बोनेट का चेंज प्राइमरी चेंज होता है ना, ठीक है ना। एक बार फिर रिपीट करते हैं, देखें कि प्राइमरी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर क्या होता है, वो इनिशियली इफेक्ट करता है partial pressure of carbon dioxide को, या फिर कि कैसे इफेक्ट करता है हाइपरवेंटिलेशन के ज़रिए या फिर हाइपरवेंटिलेशन के ज़रिए। हाइपोवेंटिलेशन में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड की रिटेंशन होती है, ठीक है ना, बॉडी में, और रेस्पिरेटरी एसिडोसिस हो जाती है। हाइपरवेंटिलेशन में कार्बन डाइऑक्साइड की एक्सक्रीशन होती है और रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस हो जाती है। अब ये जो प्राइमरी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स हैं, प्राइमरी रेस्पिरेटरी, ये स्टिमुलेट करते हैं, ठीक है, स्टिमुलेट किसको करते हैं, मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स को, ठीक है। ये मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स क्या होता है, मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स कैसा रिस्पॉन्स, या तो ये बाइकार्बोनेट को रिटेन करता है। देखो याद रखो, अगर तो हाइपोवेंटिलेशन होके एसिडोसिस हुई है तो हम metabolic response retention of bicarbonate होगा। अगर हाई हाइपर वेंटिलेट होके एक्सक्रीट होके अल्कलोसिस हुई है तो एक्सक्रीशन ऑफ बेस होगी, ठीक है, थ्रू किडनी, सही है।
तो ये रिस्पॉन्सेज आते हैं और ऐसा हम क्यों करते हैं? क्योंकि हम पीएच को नॉर्मलाइज करने की कोशिश करते हैं हमारी बॉडी दोबारा, ठीक है? ठीक है ना? तो ये पीएच को नॉर्मलाइज करना क्यों ज़रूरी होता है? देखिए, हमारी बॉडी के जितने भी सिस्टम्स हैं, एक ख़ास पीएच पे वर्क करने के आदी होते हैं। अगर ये पीएच बेस की तरफ जाती है या एसिड की तरफ जाती है, किसी भी तरफ जाती है तो वो एंजाइम्स, प्रोटीन्स, ये वो फिला वो सारे काम नहीं कर पाते हैं, ठीक है? जिसकी वजह से बॉडी के मैकेनिज़म्स डिस्टर्ब होते हैं, यहाँ तक कि फिर डेथ भी हो सकती है, ठीक है ना? ठीक है, अब हम बात करेंगे किसकी मेटाबॉलिक एसिडोसिस की, ठीक है। सबसे पहले मेटाबॉलिक एसिडोसिस पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये मेटाबॉलिक एसिडोसिस की डेफिनेशन क्या होगी? मेटाबॉलिक एसिडोसिस ऐसी सिचुएशन जिसमें there is increase in H plus ion concentration in combination with decrease in bicarbonate decrease in bicarbonate हो तो उसको हम मेटाबॉलिक एसिडोसिस कहते हैं। देखें जो जब भी H plus increase होगा ना तो पीएच डिक्रीज होगी। डिक्रीज इन पीएच का मतलब होता है एसिडिटी, ठीक है ना। डिक्रीज इन पीएच का मतलब होता है एसिडिटी, ठीक है ना। अच्छा, अब इसकी कंपेंसेशन हम कैसे करते हैं मेटाबॉलिक एसिडोसिस की कंपेंसेशन, ठीक है ना। कंपेंसेशन देखिए, अगर तो H plus ion concentration increase होती है, ठीक है, H plus ion concentration increase होती है तो ये स्टिमुलेट करता है किसको? देखिए एसिडोसिस हुई, एसिडोसिस किसकी वजह से हुई? Increase in H plus ion concentration, हमने जैसा डेफिनेशन में पढ़ा, जब H plus ion concentration increase होती है तो स्टिमुलेट करता है ये किसको? मेडुला ऑब्लांगेटा को, ठीक है। मेडुला ऑब्लांगेटा को ये स्टिमुलेट करता है। मेडुला ऑब्लांगेटा में जो रेस्पिरेटरी सेंटर है ना, ये स्टिमुलेट होते हैं। ये जब स्टिमुलेट होता है तो hyper ventilation, increase in ventilation होती है। जब वेंटिलेशन बढ़ जाती है तो हम कार्बन डाइऑक्साइड को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सक्रीट करते हैं। ये एक एसिड है कार्बन डाइऑक्साइड। जब एसिड, देखो एसिड बढ़ रहा है ना, तो हमने एसिड को एक्सक्रीट किया, ये रेस्पिरेटरी कंपेंसेशन है, ठीक है। क्यों किया? क्योंकि हम नॉर्मलाइज कर सकें, किसको नॉर्मलाइज कर सकें? पीएच को, ठीक है, पीएच को नॉर्मलाइज कर सकें। देखिए किडनीज जो होती हैं ये फिर ये देख ये क्या करती हैं, ये क्या करती हैं, सिक्रीट करती हैं एच प्लस आयन, ठीक है। किडनीज़ की बात कर रहा हूँ, ये kidneys get rid of H plus ions और kidneys also they try to retain bicarbonate, ठीक है ना। बेस को ये रिटेन करने की कोशिश करते हैं in case of metabolic acidosis की कंपेंसेशन में, ठीक है, ठीक है ना। अब देखें जो मेटाबॉलिक एसिडोसिस है, या तो ये increase production of endogenous acids की वजह से हो सकती है, या फिर ये किसकी वजह से हो सकती है, या तो फिर ये डिक्री इंक्रीज बाइकार्बोनेट लॉस की वजह से ये मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो सकती है, ठीक है ना। इन एंडोजीनस एसिड्स कौन कौन से, फॉर एग्जांपल लैक्टिक एसिड हो गया, और कीटोन बॉडीज़ हो गए, ये सारे एसिड्स ही तो हैं, ये इनकी वजह से मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो सकती है। इस मेटाबॉलिक एसिडोसिस को फिर में क्या होता है, इंक्रीज्ड एनाइन गैप एसिडोसिस होती है, ठीक है ना। जबकि जो इंक्रीज बाइकार्बोनेट लॉस होता है या तो फिर इंटेस्टाइनल फिस्टुला में, देखो किसी भी फिस्टुला में, ठीक है, और या फिर हाइपरक्लोरीमिक एसिडोसिस में ये होती है, और इसमें नॉर्मल एनाइन गैप ये नगमा है, ठीक है, normal anion gap metabolic acidosis होती है, ठीक है ना। तो ये बेस डेफिसिट, ठीक है, बेस डेफिसिट देखें ये क्या होती है, it is the amount of bicarbonate in millimoles that is required to correct acidosis, इसको हम बेस डेफिसिट कहते हैं, ठीक है ना। बेस डेफिसिट मतलब requirement of amount of bicarbonate that is in millimoles that is required to correct acidosis, base deficit कहते हैं। बेस डेफिसिट को हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, देखें base deficit equal to bicarbonate, bicarbonate into point two into weight, ठीक है। तो बाइकार्बोनेट नॉर्मल बाइकार्बोनेट, ठीक है, ये एम, ठीक है, एम का क्या मतलब मेयर्ड बाइकार्बोनेट, नॉर्मल बाइकार्बोनेट से माइनस करेंगे मेयर्ड बाइकार्बोनेट को into point two into weight. अब पॉइंट टू क्या है इसमें देखें, पॉइंट टू जो है that is extra cellular compartment, जो कि twenty percent of the total body fluid होता है, ठीक है ना। तो ये इसमें पॉइंट टू लगाना इस फॉर्मूले में ज़रूरी है, ठीक है, ठीक है ना। अगेन बेस डेफिसिट कैसे मेजर करेंगे, normal bicarbonate minus measured bicarbonate into point two into weight in K G. ये वेट जो होता है ना इन के जी में होता है, याद रखें, इसको आपने भूलना नहीं है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद common causes of metabolic acidosis अगर हम देखें तो इंक्रीज एसिड प्रोडक्शन यानी कि इंक्रीज्ड एनाइन गैप जो मेटाबॉलिक एसिडोसिस है, इसमें फिर आपको पता है लैक्टिक एसिडोसिस है। फॉर एग्जांपल हम शॉक में हमने पढ़ा था लैक्टिक एसिडोसिस होती है, सीवियर हिमरेज में भी तो बाद में जाके शॉक हो जाता है, इसमें भी लैक्टिक एसिडोसिस, इस तरह लीवर फेलियर में भी लैक्टिक एसिडोसिस हो जाती है, ठीक है। उसके बाद कीटो एसिडोसिस भी इसके कॉजेज़ में है, और रीनल फेलियर भी, के आर एल, ठीक है, के आर एल इसका निमोनिक है, ठीक है। उसके बाद इंक्रीज बाइकार्बोनेट लॉस यानी कि नार्म नगमा, ठीक है। नगमा में क्या क्या है, डायरिया है, वही फिस्टुला है, इंटेस्टाइन जो हमने पढ़ा, हाइपरक्लोरीमिक एसिडोसिस है, ठीक है। अच्छा, मेटाबॉलिक एसिडोसिस की फिर क्लिनिकल फीचर्स क्या होती हैं, इसमें पेशेंट क्या करता कर रहा होता है, हाइपर वेंटिलेट कर रहा होता है टू करेक्ट the pH. आपको पता है ना कार्बन डाइऑक्साइड को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सक्रीट कर रहा होता है। और उसके बाद डिक्रीज इन सीरम बाइकार्बोनेट, आपको वैसे भी पता है बाइकार्बोनेट लो होगा तो ही एसिडोसिस होगी ना, ठीक है। इसी तरह डिक्रीज इन पीएच इसमें आपको नज़र आएगी। ये क्लिनिकल फीचर्स हैं, ठीक है ना। तो अब ट्रीटमेंट की देखें कि जो मेटाबॉलिक एसिडोसिस है इसको हम कैसे ट्रीट करेंगे, ठीक है। देखें मेन कॉज जो होती है ना Increase production of endogenous acids की इंक्रीज प्रोडक्शन ऑफ जो एंडोजीनस एसिड्स मैंने आपको बताया कीटो एसिड लैक्टिक एसिड वगैरह, ठीक है ना। इनकी मेन कॉज कौन सी होती है? वो डिक्रीज टिश्यू परफ्यूजन होती है। डिक्रीज टिश्यू परफ्यूजन कब होता है? शॉक जैसे सिचुएशंस में डिक्रीज टिश्यू परफ्यूजन होता है। जब डिक्रीज टिश्यू परफ्यूजन होता है तो फिर जो है ना यही मेन कॉज है किसकी? इंक्रीज प्रोडक्शन होती है एंडोजीनस एसिड्स की। शॉक में भी हमने ये पढ़ा हुआ था, ठीक है। तो ऐसे केसेस में हमने क्या करना होता है? एडिक्वेट रिससिटेशन ज़रूरी होती है, ठीक है ना। ठीक है ना। तो एडिक्वेट जो रिससिटेशन है ये हम क्या करेंगे? रिस्टोर करेंगे इससे किसको? टिश्यू परफ्यूजन को, और इससे हम करेक्ट करेंगे किसको? लैक्टेट को, ठीक है, ठीक है ना। याद रखें कि जो 50 M L of eight point four percent normal sodium bicarbonate है, 50 M L of eight point four percent पचास चौरासी, ठीक है ना, पचास M L of nine point four percent जो सोडियम बाइकार्बोनेट है, ये हम सिर्फ और सिर्फ उसी सिचुएशन में दे सकते हैं जब there is acute severe acidosis हो, और ऐसे केसेस में हम कार्डियक अरेस्ट से बचाने के लिए पेशेंट को ये देते हैं, ठीक है ना। याद रखें सिर्फ और सिर्फ एक्यूट सीवियर एसिडोसिस को सोडियम बाइकार्बोनेट हम नहीं देते माइल्ड केसेस ऑफ जो है ना एसिड मेटाबॉलिक एसिडोसिस में, ठीक है ना। हम क्यों नहीं देते? क्योंकि ये जो सोडियम बाइकार्बोनेट है ये कन्वर्ट होती है, किस में कन्वर्ट होती है? कार्बन डाई ऑक्साइड में। कार्बन डाइऑक्साइड में ये कन्वर्ट होती है और इससे फिर आपको पता है ये एक एसिड है, कार्बन डाइऑक्साइड एक एसिड है, तो फिर ये फिर क्या करती है? ये वर्सन करेगी किसको? इंट्रासेल्यूलर जो एसिडोसिस है उसको, ठीक है। यानी अब देखें कि हम करेक्ट क्यों करते हैं मेटाबॉलिक एसिडोसिस को, why we correct metabolic acidosis? ठीक है, हम मेटाबॉलिक एसिडोसिस को इसलिए करेक्ट करते हैं, क्यों? क्योंकि मेटाबॉलिक एसिडोसिस में कार्डियक कंट्रैक्टिलिटी भी कम हो जाती है, कार्डियक आउटपुट भी कम हो जाता है, ठीक है। साथ साथ क्या होता है, ये दोनों तो कम हो जाते हैं, कार्डियक कंट्रैक्टिलिटी और कार्डियक आउटपुट, लेकिन साथ साथ आर्टीरियल वेजोडाइलेशन भी हो जाती है, वेजोडाइलेशन भी हो जाती है, जिसकी वजह से हाइपोटेंशन का ख़तरा हो जाता है, ठीक है, ठीक है ना। तो इसीलिए हम मेटाबॉलिक एसिडोसिस को करेक्ट करने की कोशिश करते हैं। दूसरा रीज़न कि हम मेटाबॉलिक एसिडोसिस को हम क्यों करेक्ट करने की कोशिश करते हैं, देखें, याद रखें जब एसिडोसिस होती है तो जो हम जो कैटेकोल अमाइंस हमने देने होते हैं, इन कैटेकोल अमाइंस का इन कैटेकोल अमाइंस का जो आयोनोट्रोपिक इफ़ेक्ट होता है और इन कैटेकोल अमाइंस का वेजो कंस्ट्रिक्टिव इफ़ेक्ट होता है, ठीक है, इनका आयोनोट्रॉपिक इफेक्ट और वेजो कंस्ट्रिक्टिव इफेक्ट है नहीं हो पाता, इनके ख़िलाफ़ रेजिस्टेंस हो जाती है कैटेकोलामाइंस की, ठीक है ना। तो इसकी वजह से हमें करेक्ट करनी पड़ती है मेटाबॉलिक एसिडोसिस, ठीक है ना। तो ये जो हम कैटेकोलामाइंस इन्फ्यूज़ कर, करने होते हैं हमने, ये फिर ज़ाया जाते हैं, ठीक है ना। तो और इनका असर होता नहीं है, तो इसके लिए इसके लिए हमें पहले मेटाबॉलिक एसिडोसिस को करेक्ट करनी पड़ती है, ठीक है ना। अब हम पढ़ेंगे मेटाबॉलिक अल्केलोसिस, सही है।